नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। ले आई हूँ आपके व्यूज, आपके ऑडियोस। आज की कड़ी जो अनुपमा की आपने देखी है उसके बारे में बहुत बढ़िया बढ़िया बातें कही हैं और ज़्यादातर बातों में, ज़्यादातर ऑडियोस में डिम्पी पे गुस्सा बरस रहा है और vanraj पे, क्योंकि अब अनुपमा के दुश्मन बढ़ गए हैं दोस्तों, इसलिए गुस्सा उस पे ही बरसेगा जो ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है। चलिए सुनते हैं क्या है आपके ऑडियोज में, मगर पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए सुनते हैं पहला audio।
Afternoon ma'am, Ranju ma'am, and I am telling us कि बहुत अच्छा लगा आपने मुझे कल मेरे को समझाया और कुछ डांटा भी कि विलन का जो मैंने बोला कि अनुपमा को भी विलन बन जाना चाहिए, तो this is not right. मुझे बोलना चाहिए था कान्हा की भक्त है वो जीत के ही दिखाएगी, ये बोलना चाहिए था मुझे, लेकिन मेरे मुंह से अचानक ही निकल गया। नहीं, I am very very extremely sorry. और मेकर्स को तो मैं कुछ बोल नहीं सकती क्योंकि वो लोग जो छापेंगे, उन लोग जो बनाएंगे स्टोरी, वो तो देखना ही होगा। जो ट्रैक पसंद नहीं आता है उसमें ऑडियंस की कोई गलती नहीं। और सेकंड ऑफ थिंग, डिम्पी जो इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही हैं, एक बात पूछना चाहती हूँ कि जब वो धरना में बैठी थी अनुपमा जी, मेरी प्यारी दीदी, जिसे मैं हमेशा दीदी कहती आ रही हूँ, वो बैठी थी जब इतना हेल्प करी, तब तो उसने ये बात नहीं कहा कि एहसानमंद याद नहीं आया, जो मन में आ रहा वो बोल रही है। अब मैं चाहती हूँ कि समर खड़ा हो अपनी माँ के साइड से, बोले मेरी माँ से बदतमीजी करने का हिम्मत कैसे हुआ, तब समझ में आएगा कि उसे कि प्यार क्या चीज़ होता है, और प्यार में वो सबसे ज़्यादा मुझसे ज़्यादा अपनी माँ से करता है। तब एहसास होगा जब समर बोलेगा। इसमें समर का रोल देखना चाहती हूँ कि समर क्या बोलता है, चुप रहता है या अपनी माँ का साइड लेता है। ये सबसे बड़ा टेस्ट है समर के लिए। और सेकंड थिंग, बरखा जो अपनी भाई को लगा रही है कि भैया अधिक ऐसा बात है, देखो अनुपमा खुश है अपने लाइफ में, मूव ऑन कर रही है अपने आप को। क्या एक औरत के ऊपर दर्द पे दर्द आया तो क्या वो सुसाइड कर ले या अपने आप को रेडी करे कि दूसरे टास्क को कंप्लीट करने के लिए कि नहीं मैं कर सकती हूँ। जरूर मैं प्यार में पागल हो रखी हूँ, अभी भी प्यार में हूँ, उम्मीद बैठाई बैठी हूँ, लेकिन अपने आप को थोड़ी कोई ख़त्म करता है, उसके लिए स्टैंड लेता है, तैयार होता है कि नहीं मुझे करना है। तो इसीलिए रिक्वेस्ट कर रही हूँ मेकर से कि प्लीज़ अनुज अनुपमा को मिला दीजिए ना। और I am very happy कि अनुपमा ने अपने vanraj को vanraj के हाथ से गुलदस्ता लिया, लेकिन उसे एक्सेप्ट करने के बाद दोस्ती करी, लेकिन वैसा दोस्ती नहीं बढ़ेगा जैसा वो सोच रहा है। अनुज प्लीज ट्रस्ट अस, मेरी प्यारी अनु दीदी के लिए, क्योंकि मैं बहुत प्यार करती हूँ उनसे, उनकी तकलीफें मुझे नहीं अच्छी लगती। आप भी अच्छे हैं क्योंकि आपके पास आपके कोई बच्चे नहीं है, छोटी अनु है, बस छोटी अनु को भी बच्ची है, वो समझ नहीं पा रही है, इसीलिए वो चुपचाप है। I understand कि बड़ा अगर साथ हो जाता तो आपको सपोर्ट मिलता, जैसे कि पापू जी हैं, कांता मॉम थी, अगर वो आपको आई थी समझाने के लिए, आप उनकी बात को शेयर करते तो शायद वो हेल्प करती आपको मिलाने के लिए, समझाने के लिए। लेकिन आपने उसी समय कह दिया कि मैं अनुपमा से उनको बोली कि मैं अलग होना चाहता हूँ, लेकिन अभी भी दिल में अनुपमा ही बसी है। और माया जो गेम खेल रही है कि फ़ोन आता है वो बात नहीं कराती है, हमेशा फ़ोन करती रहती है। प्लीज़ ये ट्रैक पता लगे अनुज को कि नहीं वो फ़ोन करती है तो फ़ोन नहीं आता है। और एक चीज़ और कि माया जो कहा कि छोटी अनु को एक फ़ोन देना चाहिए जिसमें मेरा नंबर और आपका नंबर सेंट, सिर्फ सेंट रहना चाहिए और किसी का नंबर नहीं, तब अनुज ने माना it's right, लेकिन इतने छोटे बच्चे को जो 8 साल 9 साल की बच्ची है उसे फ़ोन देना डिजर्विंग नहीं है। अभी भी कोई बच्चे को मोबाइल देना राइट नहीं है। कज़न सही है क्या दिखाने की कोशिश करते हैं कि छोटी बच्ची को भी मोबाइल दे दो, जो कि टूर के है, टूर पे क्या टीचर्स का मोबाइल पेरेंट्स से बात करने के लिए नहीं दिया जाता है? ज़रूर दिया जाता है। तो ये गलत से ना दिखाए कि छोटे बच्चे, आज के छोटे बच्चे लोग भी अनुपमा देखते हैं, वो लोग भी ख्वाहिश करेंगे कि मम्मा मुझे भी एक फ़ोन चाहिए जिसमें जब वो इतना अनुज कपाड़िया अपनी बेटी को दे सकता तो आप भी मेरे को दो। तो ये ना दिखाएं बच्ची के मामले का, तो प्लीज़ ना दिखाएं। और एक चीज़ और कहना चाहती हूँ, आगे बढ़ते बढ़ते रहो, आगे बढ़ते बढ़ते रहो, मंजिल पास में आएगी। और मंजिलों को पार करना जो कर जाएगा वो कुदरत क्या स्वर्ग में भी खुश रह जाएगा। अच्छाई का अच्छाई से करो, कान्हा हो, कान्हा जी हो, चाहे वो देवी माता हो, वो हमेशा साथ देते रहेंगे। मैं अनुपमा को ये कॉन्ग्रेचुलेशन कहना चाहती हूँ कि वो हमेशा आगे रहती रहेंगी। मेरा विश है, मेरा विशेष है कि अनुपमा के लिए कि वो हमेशा आगे बनती रहेंगी। और अनुज को गुड विशेष है कि प्लीज़ अनुज थोड़ा सा मेरी प्यारी अनु दीदी को प्यार कर लीजिए और जल्दी से कपाड़िया हाउस आ जाइए, अपना बिजनेस संभालिए।
और जैसे अपने लाइफ में एंजॉय करते थे, अपनी लाइफ को घूमते थे, अनुपमा के साथ बातें करते थे, वो सब मिस कर रही हूँ। प्लीज़ मेकर्स ये सब दिखाइए ना, बहुत मिस कर रही हूँ, प्लीज़ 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 प्लीज़। और एक चीज़ कहना चाहती हूँ मेरे घर के बारे में, कहना चाहती हूँ कि मेरी मदर इन लॉ का अभी विम साइड में फ्रैक्चर हो चुका है, तो वो मैं संभाल रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ। होता है कि बाहर के लोग बस कुछ बहुत कुछ बोल के चले जाते हैं, मैं सब सुन रही हूँ, कर रही हूँ, लेकिन एक चीज़ इस पर इंस्पिरेशन मेरे को मिली जब अनुज कपाड़िया का कोमा में गए थे, तो वो पूरा कपड़ा चेंजेस और सब कुछ कर रही थी अनुपमा, सब सेवा कर रही थी, तो वो याद आया कि जब वो कर सकती है तो मैं अपने मदर इन लॉ का क्यों नहीं कर सकती, वो तो मेरी माँ है। तो I know it कि thank you Anupama उस दिन का याद दिलाने के लिए कि मैं कर सकती हूँ तो why not, महिमा क्यों नहीं कर सकती। इसलिए thank you Anupama, I am very love you, bye.
सही कहा महिमा जी, आगे बढ़ना ही हमारा काम है और आगे बढ़ते हुए रास्ते में कठिनाइयां आए तो उनको देखना, उनका सामना करना और खुशी खुशी सामना करना, यही हमारा काम है, क्योंकि कठिनाइयों से कोई नहीं बच सकता है। तो आपका ऑडियो बहुत अच्छा था, बिल्कुल सॉरी की ज़रूरत नहीं है। मैं समझती हूँ फ्लो में बहुत सारी चीज़ें हम बोल जाते हैं, आपकी इंटेंशन पे कोई भी शक नहीं है मुझे। Thank you so much आपके ऑडियो के लिए। चलिए अगला ऑडियो सुनते हैं लता का।
नमस्कार अंजू मैम, मैं लता। आज मैंने बहुत दिनों के बाद अनुपमा देखा, पर मैं आपका रिव्यू रोज़ देखती थी। मैं बाहर हूँ इसलिए। <clears throat> अनुज की बीमारी की खबर आ रही है कि उसने अनुपमा से दूर जाने का फैसला इसी वजह से लिया। हो सकता है ये सही हो, पर अनुज के ऊपर अभी तरस आ रहा है कि इतना सुलझा समझदार इंसान हालातों के चक्रव्यूह में फंस गया है कि अभी निकल नहीं पा रहा है। माया तो एक अनजान स्त्री है जिसका किसी से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है, पर बाप रे बाप, ये vanraj जैसे राक्षस लाखों के मरने पर ही पैदा होते हैं। इतनी नफरत होती है उसे देखकर, इतनी गंदी हंसी की क्या बताएं। माया और vanraj साथ हैं ये तो साबित हो गया है, पर बरखा और अधिक वो भी सोने पर सुहागा है। जिसके घर में रहते हैं, जिसका खाते हैं, उसी का गला काटने पर तुले हैं। और अधिक तो बिन पेंदी का लोटा है जैसे। खैर, इतने गंदे तालाब में अनुज अनुपमा की एक दिन कमल की तरह खिलकर आएंगे बाहर। हर रात की एक सुबह होती है जिसका शंखनाद हो चुका है। बस अब इंतज़ार है आने वाले episode का। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, बस अनुज थोड़ा ठीक हो जाए, ज़रा हालात को समझना शुरू कर दे बस। मैम आपका तो जवाब नहीं, क्या रिव्यू देती हैं, मज़ा ही आ जाता है। Thank you, नमस्कार।
लता जी, हमेशा की तरह आप फिर से एक नई इन्फॉर्मेशन लेके आई हैं। अगर ऐसा है तो वाकई में तो लता जी हमेशा की तरह आप फिर से एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ आई हैं कि अनुज को कोई बीमारी है जिसकी वजह से वो अनुपमा से दूर हो रहा है। तो अगर ऐसा है तो vanraj की योजना तो पूरी तरह से फ्लॉप ही हो जाएगी। जिस तरह वो कोशिश कर रहा है कि अनुज के मन में अनुपमा के प्रति कुछ ऐसा पैदा करे कि दोनों परमानेंटली दूर हो जाए, प्यार ही खत्म हो जाए। तो बाकी देखते हैं आगे क्या मिलता है देखने के लिए, मगर आप मेरा रिव्यू देखते हैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं, अगला ऑडियो सुनते हैं।
नमस्कार अंजू जी, मैं रेखा। आज का अनुपमा का episode देखकर मुझे तो बहुत ही गुस्सा आया उस लड़की डिम्पी पर। बात सच ही कहती थी कि इस लड़की को घर में मत रखो, मत रखो। आज बाकी कहावत सच हुई, क्योंकि अनुपमा ने उस पर भरोसा किया, उसे इज्जत दी, उसे सहारा दिया, उसके हर तरफ से मदद की, उसे जीने के लायक बनाया। और आज वही लड़की आकर अनुपमा पर ताना कस रही है, अनुपमा से जल रही है। ये कैसी लड़की है, कितनी एहसान फरामोश है ये लड़की। इस लड़की को तो कस के चांटा लगा देना चाहिए अनुपमा को, उसकी औकात दिखा देना चाहिए। मैं तो यही कहना चाहूंगी। इस वक्त में अनुपमा जिस दौर से गुजर रही है, उसके सारे बच्चे आकर अनुपमा को इंकरेज कर रहे हैं, उसे खुश रखने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में जब डिम्पी की मुश्किल वक्त थी तो अनुपमा ने उसको सहारा दिया, उसकी मदद की। तो आज जब अनुपमा दुख से गुजर रही है तो उसे दुख से उभारने की कोशिश करना चाहिए, लेकिन ये लड़की तो अनुपमा को और नीचा दिखा रही है। ऐसे जता रही है मानो सारी की सारी गलती अनुपमा की है। उसके साथ जो हुआ उस वक्त अनुपमा ने अगर उसे इसी तरह छोड़ दिया होता तो आज वो कहाँ होती। लेकिन अनुपमा ने ऐसा नहीं किया। अनुपमा ने उसे अपनी बेटी की तरह मदद की, घर लेकर रखा उसने। यहाँ तक उसने उस डिम्पी के लिए उसने अपने बच्चों तक को इग्नोर कर दिया, पाखी का दिल दुखाया। और आज वही लड़की अनुपमा पर ताना कस रही है, अनुपमा पर उंगली उठा रही है, कह रही है कि अनुपमा की वजह से आज एकेडमी में बच्चे कम हो रहे हैं। और ये बात सुनकर सभी चुप है, उसे कोई जवाब क्यों नहीं दे रहा है? मेकर्स क्या दिखा रहे हैं? अनुपमा की जिंदगी में दुख का एक ट्रैक खत्म हुआ कि नहीं कि दूसरा ट्रैक आके खड़ा हो गया। इस लड़की का ट्रैक को हटा देना चाहिए, मैं तो यही कहना चाहूँगी। एक और बात अंजू जी, अनुपमा dance एकेडमी क्या उस डिम्पी की जागीर है जो उसका नाम बदलना चाहती है? उसे मैं तो कहती हूँ मेकर से कि जल्दी से जल्दी उस एहसान फरामोश डिम्पी को शो से निकाल फेंकना चाहिए। जिस तरह से नंदिनी शो से निकल गई, इसे भी उसी तरह शो से निकाल देना चाहिए।
एहसान फरामोश डिम्पी को शो से निकालना चाहिए। डिम्पी पे गुस्सा है रेखा जी को और बहुत ही जायज गुस्सा है दोस्तों, क्योंकि डिम्पी ने जो किया है वो वाकई में गलत है। क्योंकि जिसके घर पे रहे, जिसने इतना कुछ उसके लिए किया, अगर अनुपमा अनुज नहीं होते तो डिम्पी कहाँ होती, हम सब सोच भी नहीं सकते हैं। तो डिम्पी के एहसान फरामोशी पे तो उंगलियां उठेंगी ही उठेंगी दोस्तों, और वो उठ रही हैं। तो रेखा जी ने भी वही कहा है। Thank you so much Rekha ji, पहले से आपका ऑडियो इम्प्रूव हुआ है, थोड़ा वॉल्यूम आपका अप हुआ है। धन्यवाद। अगला ऑडियो सुनते हैं।
Hello ma'am, Anupama ने पहली दफ़ा एक नई शुरुआत dance एकेडमी से की, vanraj से धोखा खाकर अपने आप को संभालने के लिए। लेकिन अब वो इसी dance एकेडमी से नई शुरुआत कर रही है अपने प्रेम की खातिर। झोंक कर खुद को काम में क्या भुला पाएगी वो याद अनुज की। हर दूसरी सांस छेड़ जाएगी याद उसे एक हंटर के चाबुक की तरह। कर्म को धर्म मानकर अनुपमा बार बार कह रही है, काम करना है, काम में दिल लगाना है, काम में दिल लगाना है। मनुष्य जन्म है लिया अगर तो उसे कृतार्थ करो। धर्म है ये तुम्हारा कि कर्म बिना व्याख्यान के करो। जिसने दिया है जन्म तुम्हें, सब चिंता उस पर वार दो। ऐसा है अनुपमा का अटूट विश्वास अपने कान्हा जी पर। माँ और भाई उसके पीछे हैं, उसकी ढाल बनकर। साथ नहीं है, अगर साथ होते तो कहलाते वो बैसाखी, जो उन्हें बनना ही नहीं है। vanraj तो इंसान ही ऐसा है, हर परिस्थिति में अपना सिट्टा सेकता है। आज भी वो वही कर रहा है। वो तो ऐसा शख्स है जो दूसरे का घर जले तो उस पर अपना हाथ सेके। बच्चे हौसला अफजाई कर रहे हैं, उन्हें करना भी चाहिए, मगर अनुपमा को अब वो नहीं करना चाहिए काम जैसे कि किसी बच्चे को छींक भी आ गई तो वो दौड़ी चली आती थी शाह हाउस में, क्योंकि बच्चे दूध पीते नहीं हैं, बड़े बच्चे हैं, वो अपनी जिम्मेवारी खुद उठा सकते हैं। हाँ, जब तक गुजारा ना हो अनुपमा के बिन, तब तक अनुपमा को उनके पास नहीं जाना चाहिए।
अनुपमा के साथ तो सारे खरे रिश्ते हैं, लेकिन अनुज की स्थिति डामाडोल है, क्योंकि वो ऐसी औरत की छाया में है जिसकी परछाई तले उसे अंधेरा दिखाई दे रहा है। दिन होता तो शायद कुछ साफ साफ देख पाता। वो याद कर रहा है वो अनुपमा को दिल ही दिल में, जब पूछता है माया से कि किसका फोन है। चाहे वो गुस्सा है अनुपमा से, चाह रहा है कि फोन अनुपमा का हो, यानी कि उसका दिल पलटी मार रहा है बार बार। न रख ए दिल तू रिश्ते उलझा कर, खुद ही भूल जाएगा रास्ता बाहर का। एक रिश्ते से भी ना निभा पाया वफा, इम्तिहान में रिश्तों के अनुत्तीर्ण हो जाएगा। बचेगा ना हाथ में कुछ तो खाली रह जाएगा। अनुपमा ने अब अपने पोंछ लिए हैं आंसू, मुस्कुराकर dance एकेडमी में सबसे मिल रही है। पीछा जो छुड़ाना है आंसुओं से, क्योंकि तुम्हें लिखा जितनी बार मैंने कागज पर, उतनी बार तो मिटते गए मेरे ही आंसुओं से। मैंने तो हार कर रख दिया है तुम्हें हृदय में, मिटा ना सकेगा अश्क कोई अब तुम्हें। रहोगे तुम अब चैन से मेरे हृदय की देहरी पर। अंकुश को फोन पर बताता है अनुज कि वो काम पर लौटना चाहता है, क्योंकि वो काम में मसरूफ रहना चाहता है, शायद कि इसलिए कि अनुपमा की याद ना आए उसे, क्योंकि वो तो मसरूफ रहना चाहता है काम में अनुपमा को बुलाने के लिए, लेकिन अनुपमा काम में मसरूफ होना चाहती है अनुज के लिए, उसे बुलाने के लिए नहीं। दोनों की मसरूफियत तो है, मगर स्वभाव उनका अलग अलग है।
वाह वाह सीमा जी, बढ़िया है, हमेशा की तरह बहुत मजा आया आपका ऑडियो सुन के। आगे भी आपके ऑडियो का इंतजार रहेगा। बाकी आपकी फैन फॉलोइंग बढ़ रही है, उसकी मुझे बहुत खुशी है। Thank you so much Seema ji. आगे बढ़ते हैं, अगला ऑडियो सुनते हैं।
हेलो अंजू जी, मैं वर्षा। आज आपने जो बात कही कि अरेंज मैरिज समझौते के आधार पे होती है। हाँ सही बात है, समझौता ही होता है। एक दूसरे के कुछ देखते हैं शादी करते समय, ऐसा नहीं देखते कि देखते हैं कि उनके मैच होते हैं नहीं, सब थोड़ा बहुत होता है, फिर भी वहाँ तो यानी वो जो भी होता है, पर भी शादी के बाद बहुत सी चीज़ें अलग भी दिखती है जो हम शादी के पहले देखते हैं वो शादी के बाद नहीं दिखती है। फिर भी शादी चलती है, निभती है, क्योंकि वो एक दूसरे के साथ ईमानदारी से रहते हैं। और प्यार हो भी, होता भी है, बहुत जगह होता भी है, प्यार होता नहीं शादी के बाद भी होता है, शादी के बाद भी प्यार होता है। और हाँ, और क्या बोलते हैं, एक दूसरे की आदत आदत भी रहती है। और भले वो बार बार ये ना जताए कि तुम्हारे बिना कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, ये सब नहीं हो, फिर भी वो एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहते, एक दूसरे के बिना रहना नहीं चाहते, दिखाते हैं। अनुपमा के केस में अनुपमा ने 26 साल ऐसा ही किया। और शो की बात करूँगी कि vanraj जो चल रहा है, चाल चल रहा है, पर एक गलती की आपने भी नोटिस किया होगा, बा को बता दिया कि वो मुंबई जा रहा है। हो सकता है कि बा भी ये बात बच्चों के सामने या बापूजी के सामने शेयर कर दे कि vanraj मुंबई गया, तो वहाँ से बच्चों को क्लू मिल सकता है। और ये बात कैसे भी करके अनुपमा तक जानी चाहिए, ये अनुपमा तक जाना चाहिए, ऐसा लगता है कि ये जाएगी। और डिम्पी ने भी गलत कर रही है, डिम्पी बहुत एहसान फरामोश है, पर वो बोलते बोलते वो ये अभी जो रिकैप में बताया कि अनुपमा की वजह से स्टूडेंट नहीं आना चाहते, वो मैम आपकी वजह से नहीं आना चाहते, मुझे जैसे कि उसका भी दूसरी भी शादी टूट रही है, ये इस चक्कर में जो बोलना चाहती है ना, तो अनुपमा को ये बात दिल को लग जाएगी वो, और वो उसके लिए अच्छा ही कदम उठाएगी। हो सके वो सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक अपनी बात पहुंचाए। और ये कमाल तो अनुपमा ने किया ही है, दादी की शादी वाला ट्रेंड जो dance कंपटीशन था, वहाँ सबके सामने ऐलान किया, तो पूरा यानी वर्ल्ड अनुपमा के फेवर में था। सब अनुपमा अनुज को साथ में देख सकते। हो सकता है इस बार भी ऐसा कुछ, और ये तो दिखाना चाहिए मुझे लगता है, तब लोगों को कुछ तो मजा आएगा। अभी जो दिखा रहे रोना ये वो माया ये सब जो, और अभी और दूसरी, और मुझे थोड़ा सा लगा है, मुझे लग रहा है पता नहीं सही है कि नहीं, कि वो जो मोबाइल लेके देने वाली बात कर रही है छोटी को, छोटी के हाथ में अगर मोबाइल आया तो वो अनुपमा को भी कॉल कर सकती है, तब थोड़ी नहीं वो आया हर बार उसके साथ रहेगी। देखते हैं अभी आगे क्या होता है, पॉजिटिविटी तो आ रही है, I hope so ऐसा ही हो।
देखते हैं अब अनुज तो इस कंडीशन में नहीं है कि वो अभी vanraj की बात को समझेगा कि vanraj की चाल को समझेगा। वो तो यही सोचेगा कि चलो प्यार करता है ना, तो वो तो यही सोचेगा कि चलो अनुपमा खुश है। हो सकता है वो ये अब ऐसा सोचे तो और कुछ ये पड़े, पर अभी ये किसके मदद से, उसकी मदद से नहीं होने वाले है कि ये अभी अनुपमा की एक्शन ही अनुज को फिर से वापस लाएगी। और वो सब तो मुझे लगता है धमाल ऐसे ही होना चाहिए सोशल मीडिया तक, जैसे dance का कोई कार्यक्रम रखा है, जैसे उस पिछले बार सबको पता चला, तब अनुपमा के दिल की आवाज़ अनुज तक वैसे जानी चाहिए, किसी की मदद से नहीं, वो उसको बैसाखी की ज़रूरत ही नहीं है। नहीं तो देविका और धीरज ने किया होता, जीके भी आगे होते, अगर ऐसा कुछ होता तो जीके अभी तक आ जाते थे। अनुज अकेला पढ़ रहा है तो जीके ने होना चाहिए साथ में, पर अब क्या पता मेकर क्यों दिखा रहे, ऐसा तो पता नहीं मुझे। चलो देखते हैं आगे क्या होता है। Thank you Anju ji.
ये बात सही कही वर्षा जी कि अनुज के दिल तक अनुपमा की आवाज़ सीधी जानी चाहिए, किसी की हेल्प से नहीं जानी चाहिए। और ऐसा ही होगा क्योंकि ये दिल की आवाज़ें किसी की हेल्प से जाती भी नहीं है। जब तक दिल से दिल के तार ना जुड़े तब तक ये कनेक्शन बेमायनी होता है और ये ज़रूर होगा। मैं हमेशा कहती हूँ दोनों के दिल में प्यार है। अभी थोड़ी देर के लिए कुछ बादल छाए हैं काले घनेरे, मगर छट जाएंगे और फिर से ये दोनों एक हो जाएंगे। Thank you so much Varsha ji आपके ऑडियो के लिए। अगला ऑडियो सुनते हैं।
Hello, good morning Anju ji, मैं कुमुदनी त्रिपाठी। आज सीरियल हम नहीं देख पाए, लेकिन प्रोमो देख के कुछ कुछ प्रोमो देखे हैं, उसी से मैंने अपना ये ऑडियो तैयार किया है। मैम, आपने मेरी तारीफ़ की, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम सुबह मैम जॉब पे जाते हैं, 8 से 2 मेरा जॉब रहता है, लेकिन फिर भी हम अनुपमा के लिए टाइम निकाल लेते हैं। बड़ा वो रहता है, उत्सुकता रहती है कि अब इस सीरियल में क्या होगा। टाइम निकाल के उसको हम ऑडियो बना के उसमें भेज देते हैं। तो मैम, आज के लिए हम ये कहना चाहेंगे कि अनुपमा ने जितने दुख सहे हैं, तो दुख के दस्तावेज पर इंसान के स्वयं के हस्ताक्षर होते हैं। अनुपमा अकेली थी दुख में, तो है कौन सा वो इंसान यहाँ पर जिसने दुख ना झेला। चल अकेला चल अकेला चल अकेला, तेरा मेला पीछा छूटा राही चल अकेला। अब अनुपमा जिंदगी अपने लिए, अनुपमा जिंदगी अपने लिए, अनुपमा देगी लोगों को करारा जवाब। चाहे वो माया हो, बरखा हो, vanraj हो, डिम्पी हो, सभी को बहुत तगड़ा जवाब देगी। और ये हो रहा था कि माया और बरखा में कौन ज़्यादा खतरनाक है, तो हम ये कहना चाहेंगे कि एक सांपनाथ है तो दूसरा नागनाथ है।
vanraj क्या अनुपमा की दोस्ती का हकदार है? बिल्कुल भी नहीं। vanraj बिल्कुल अलग ही गेम खेल रहा है और उसके गेम को पाखी अच्छी तरह से समझ भी रही है। अनुपमा ने सही बोला कि आप बहुत यू टर्न ज़िंदगी में लेते हैं, इतने तो पूरे अहमदाबाद में नहीं होंगे यू टर्न। अधिक कुछ ठीक है तो बरखा उसको पूरी तरह से अपनी तरह ही बना रही है। बरखा के लिए कहना चाहूँगी कि ज़मीर बेचकर अमीर बन जाना, इससे बेहतर है फ़कीर बन जाना। डिम्पी का कैरेक्टर क्या होता जा रहा है, बिल्कुल निगेटिव कैरेक्टर। सब भूल गई है कि अनुपमा और अनुज ने सहारा दिया उस समय जब उसका पति तक उसको छोड़कर चला गया था। आप एकेडमी का नाम तक चेंज करना चाहती है, वाह क्या बात है, एक से बढ़कर सब एहसान फरामोश। vanraj देखो अनुज से क्या कह रहा है कि अनुपमा को छोड़ चुके हो तो पूरी तरह से छोड़ दो। पर vanraj को ये नहीं पता कि हालात कमज़ोर हैं मेरे भाई, इरादे नहीं। अरे vanraj को ये नहीं पता क्या कि अनुज अनुपमा कितना प्यार करते हैं एक दूसरे से। खैर आगे देखते हैं, vanraj को भी हर बात का जवाब मिल जाएगा अनुज और अनुपमा दोनों से। अनुपमा तो ऐसा जवाब देगी कि vanraj के छक्के छूट जाएंगे और vanraj is back कहना भूल जाएंगे। धन्यवाद।
Thank you so much Tripathi ji, आपने बहुत सही कहा कि हालात कमजोर है, इरादे नहीं। बढ़िया है, आप हमेशा की तरह जो आप कहती हैं सच में दिल से निकलता है और दिल तक पहुंचता है। धन्यवाद। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के ऑडियोस। आप भी अगर भेजना चाहते हैं अपनी अनुपमा के लिए, अनुज के लिए, या किसी के ऊपर गुस्सा निकालना चाहते हैं तो ऑडियो के जरिए निकालिएगा। और नंबर नोट कर लीजिए इस प्लेटफॉर्म पे जहां पे आपको Hungry Spirits के प्लेटफॉर्म पे भेजना है। नंबर है 9833155523। ये व्हाट्सएप नंबर है, कॉल्स इस पे अटेंड नहीं होते हैं। Thank you so much for watching Hungry Spirits channel.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.